तो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर डिस्कशन करने वाले हैं option selling को लेकर के। अब option selling को लेकर के एक मिसकंसेप्शन पता है क्या है? पैसा ज़्यादा लगता है और इतना मार्जिन हमारे पास होता नहीं है, इसलिए हम कर नहीं पाते। तो आपके सामने ऐसी strategies हम प्रेजेंट करेंगे आज की वीडियो में जो बीस हज़ार रुपये से शुरू हो जाती है और उसको तीस हज़ार, चालीस हज़ार, पचास हज़ार तक भी मैक्सिमम लेके जाया जा सकता है। लेके आप कितना भी चले जाओ, लॉट तो आपके बढ़ जाएंगे, लेकिन बीस हज़ार से ये एग्जीक्यूट आप कर सकते हो आज की डेट में। और अगर हम बात करें जो सेबी का नया सर्कुलर आया है जो अगले महीने बीस नवंबर से चालू होगा, जिसमें बोला गया है कि पंद्रह लाख मिनिमम लॉट साइज होगा, तो उसके बाद आपका ये प्रीमियम बढ़ जाएगा। तो जो स्ट्रेटेजी आज एग्जीक्यूट बीस हज़ार में हो रही है तो वो कहीं जाकर के पचास साठ हज़ार के आसपास एग्जीक्यूट होगी। तो जिनकी कैपिटल ये पचास साठ हज़ार रुपये है तो वो मिनिमम इस स्ट्रेटेजी को एग्जीक्यूट कर पाएंगे। ठीक है, चलिए, तो अगर आप इतनी कैपिटल रखते हो और आप option selling करना चाहते हो तो आज की वीडियो में सिखा रहा हूँ, सीख लेना, समझ लेना और बहुत ही सिंपल सिंपल चीज़ें बताऊंगा, सिंपल तरीके से बताऊंगा और option selling में ज़रूर आपको हेल्प करेगी। एग्जीक्यूट करो या ना करो, लेकिन नॉलेज ज़रूर ले लो ताकि आपको इन फ्यूचर काम आए कि इस तरीके से भी मार्केट के अंदर प्ले किया जा सकता है। ठीक है, तो सबसे पहले strategies वगैरह बताने से पहले कि कौन सी स्ट्रेटेजी है जो बीस हज़ार रुपये से चल जाएगी, वो बताने से पहले option selling हमें क्यों करनी चाहिए इसके बारे में दोस्तों बात करते हैं। बाकी option selling की रिक्वेस्ट मेरे पास आप आपके माध्यम से आई है, क्योंकि लास्ट वाली वीडियो में जब हम लाइव आए थे संडे वाले दिन और शाम को हम आठ बजे लाइव आते हैं एवरी संडे, तो वहीं पर रिक्वेस्ट आई थी, तो मैंने आपसे प्रॉमिस करा था इस हफ्ते हम option selling की बात करेंगे। और इस वीक में जितने भी वीडियोस मैं आपको दे रहा हूँ option selling या हेजिंग से रिलेटेड, इसके क्वेश्चन आंसर मैं लूंगा संडे वाले दिन आठ बजे शाम को। तो लाइव आऊंगा आपके सामने, कोई क्वेश्चन हो मुझसे पूछ लीजिएगा, हम आंसर करेंगे। ठीक है, चलिए तो option selling की दोस्तों बात करते हैं। option selling बेसिकली होता क्या है, जो मार्केट में हमारे नए दोस्त हैं वो क्या सोचते हैं option selling को कि शॉर्ट करना, ठीक है ना। तो वो कहते हैं जी option selling का क्या मतलब है, भाई मार्केट ऊपर जा रही तो हम कॉल बाय करते हैं, मार्केट नीचे जा रही तो हम पुट बाय करते हैं। लेकिन क्या हो अगर हम पहले ही कॉल को शॉर्ट कर दें या पहले ही पुट को शॉर्ट कर दे, यानी फर्स्ट मतलब फर्स्ट टाइम ही अगर हमें कर दे तो क्या होता है। तो option selling हमें क्यों करनी चाहिए या क्यों नहीं करनी चाहिए, या option selling को करने के क्या बेनिफिट है, सबसे पहले हम ये जान लेते हैं। ठीक है, तो इसको करने का एक मेन बेनिफिट है प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट बहुत हाई होती है। कैसे हाई होती है समझाता हूं आपको, आसान भाषा में समझाऊंगा, समझना, फिर strategies की बात करेंगे। मान लेते हैं कि निफ्टी के ऊपर आप कोई option selling कर रहे हो, निफ्टी के ऊपर आप कोई option selling कर रहे हो और मान लेते हैं निफ्टी चल रहा है पच्चीस हजार के लेवल के ऊपर। ठीक है, अब हमारे पास एक महानुभाव आते हैं और वो ये कहते हैं जी मार्केट यहाँ से ऊपर जा सकता है, मुझे तो ऑप्शन ट्रेड करना है, मैंने एनालिसिस कर ली और मुझे ऐसा लग रहा है मार्केट यहाँ से ऊपर जा सकता है, ठीक है। तो आप ये एजम्पशन लेके चल रहे हो कि मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगा, यानी पच्चीस हज़ार से ऊपर जाएगा अगले एक दिन में, दो दिन में, चार दिन में, व्हाट एवर, लेकिन ऊपर जाने की आपने एनालिसिस कर ली या आपने कहीं न्यूज़ में सुन लिया, जो भी कहीं से कॉल ले ली, किसी फाइनेंशियल एडवाइजर से कॉल ले ली, ठीक है। अब यहाँ पर चलिए समझ में आ गया कि मार्केट आपको लग रहा है कि ऊपर जाएगा। तो एक हमारे पास चीज़ होती है क्या, ऑप्शंस बाइंग। सबसे पहले बाइंग की बात कर लेते हैं कि अगर आप बाइंग कर रहे हो तो क्या होगा। मान लेते हैं कि आप बाइंग कर रहे हो तो आपको ये पता होना चाहिए, बेसिक अगर आपको ऑप्शंस पता है, ऑप्शंस के अंदर एक प्रीमियम होता है, ठीक है। मान लेते हैं कि आप बाइंग के ऊपर आए, तो अगर आपको लग रहा है मार्केट ऊपर जाएगी तो आप क्या बाय करोगे, आप एक कॉल को बाय करोगे और इस कॉल का जो प्रीमियम है मान लेते हैं कितना रुपए है, हंड्रेड रुपीज। और हंड्रेड रुपीज का मतलब क्या होता है, मल्टीप्लाई बाई ट्वेंटी फाइव यानी ढाई हजार रुपये। तो ढाई हजार रुपये का आप एक कॉल खरीद सकते हैं, क्योंकि निफ्टी का अभी फिलहाल लॉट साइज ट्वेंटी फाइव है, बीस नवंबर के बाद बढ़ जाएगा। अभी के हिसाब से समझा रहा हूँ, बीस नवंबर के बाद दो से ढाई गुना हो जाएगा ये, ठीक है, क्योंकि सेबी का नया सर्कुलर है, पंद्रह लाख से कम का कोई इंडेक्स नहीं हो सकता, तो वो ढाई गुना होने वाला है, टू पॉइंट फाइव एक्स हो जाएगा। अब देखिए ढाई हज़ार रुपये आपने मार्केट को प्रीमियम के रूप में दिया, कॉल के प्रीमियम के रूप में दिया, और आपने जो कॉल खरीदी है वो निफ्टी की पच्चीस हज़ार वाली ही कॉल बाय करी है, उसी स्ट्राइक प्राइस की आपने बाय करी है, ठीक है, राइट। तो पच्चीस हज़ार की जब हम कॉल बाय कर रहे हैं इसके अंदर, अब इससे होगा क्या, आप जरा ये समझने की कोशिश करिए। अगर मार्केट पच्चीस हज़ार सौ तक जाती है, सौ रुपये ऊपर तक जाती है और एक्सपायर्ड कर जाती है, मतलब कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर हो जाता है, आपको कितना पैसा मिलेगा, जीरो। क्यों जीरो मिलेगा? क्योंकि सौ रुपये तो आपको पहले प्रीमियम कमाना है। अब आप कहोगे कि जी हम तो एक्सपायर तक होल्ड ही नहीं करेंगे, थोड़ा सा ऊपर बढ़ेगा, पचास रुपये सौ रुपये पहले ही ऊपर बढ़ जाएगा तो पहले ही निकल जाएंगे, वो एक अलग मैटर है। एक बार एक्सपायरी का सोच के चलते हैं, प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट देख रहे हैं ना, तो अगर मार्केट सौ रुपये ऊपर गई तो आपको कोई पैसा नहीं मिलेगा एक्सपायरी के हिसाब से। मार्केट दो सौ रुपये ऊपर गई तो आपको सौ रुपये मिल जाएगा, मार्केट पाँच सौ रुपये ऊपर गई तो सौ रुपये काट के चार सौ रुपये मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि मार्केट ऊपर जाएगी, सौ रुपये से ज़्यादा ऊपर जाएगी तब आपको पैसा मिलेगा, अदरवाइज पैसा नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर मार्केट क्या कर सकती है, मार्केट में तीन सिनेरियो बनेंगे, या तो मार्केट ऊपर जाएगी, या मार्केट साइडवेज रहेगी, या मार्केट डाउन जाएगी। तो आपको पैसा तभी मिलेगा मार्केट के अंदर जब आप ऑप्शन बाय करते हो, जब मार्केट ऊपर जाएगी। अगर मार्केट साइडवेज रह गई तो भी आपका प्रीमियम धीरे धीरे कम हो जाएगा और आप नुकसान में चले जाओगे, यानी सौ रुपये का प्रीमियम आपका जीरो हो जाएगा, आपको ढाई हज़ार का नुकसान हो जाएगा। तो साइडवेज के अंदर पैसा नहीं बनेगा। मार्केट डाउन चली गई तब भी आपको पैसा नहीं मिलेगा। तो इन तीन सिनेरियो को अगर हम तैंतीस तैंतीस परसेंट में बांटे तो ये पता लगता है कि सिर्फ आपके पास तैंतीस परसेंट ही चांस है पैसा बनाने का, बाकी 66% चांस आपका नहीं है कि आप मार्केट से पैसा कमाओगे। तो ये दोस्तों होती है आपकी ऑप्शन बाइंग की प्रोबेबिलिटी। ठीक इसके विपरीत option selling में क्या होगा, आपने मान लेते हैं आपको लग रहा है कि मार्केट यहाँ पर ऊपर जाएगी, तो हम क्या करते हैं option selling के अंदर हम पुट को शॉर्ट करते हैं। तो मान लेते हैं कि आपने पुट को शॉर्ट कर दिया और पुट का प्रीमियम भी हम एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं हंड्रेड रुपीज ही है, एग्जाम्पल ले लेते हैं, ठीक है। तो इसमें भी आपने ढाई हज़ार रुपये का जो प्रीमियम है वो आपको मिलना है मैक्सिमम, क्योंकि जब आप ऑप्शन शॉर्ट करते हो, सेलिंग करते हो, इसको राइटिंग भी हम कहते हैं, तो सौ रुपये आपको यहाँ से प्रीमियम मिलेगा। प्रीमियम कैसे मिलेगा, धीरे धीरे डिके हो जाता है, मतलब धीरे धीरे कम होता रहेगा। लेकिन कब कब होगा, देखिए इसमें होगा क्या, मार्केट अगर पच्चीस हज़ार पे रहती है तो आपको प्रॉफिट मिलेगा, जी हाँ, प्रीमियम कम हो जाएगा। मार्केट ऊपर जाती है तो आपको प्रॉफिट मिलेगा, जी हाँ मिलेगा। मार्केट सौ रुपये नीचे जाती है तो आपको प्रॉफिट मिलेगा नहीं, लेकिन आपको नुकसान भी नहीं होगा, क्योंकि सौ रुपये का आपने प्रीमियम कमाया था, मार्केट सौ रुपये नीचे जाने के बावजूद आप मार्केट में लॉस में नहीं हो। मार्केट सौ से ज़्यादा नीचे जाती है, यानी मार्केट 500 पॉइंट नीचे जाती है, तो सौ रुपये का प्रीमियम काट के आपको चार सौ रुपये का नुकसान हो जाएगा। तो यहाँ पर आपकी प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट क्या है, यहाँ पर आपकी प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट ये है कि यहाँ पर जो क्रॉस हुए थे ना, अब ये देखिए मार्केट ऊपर गई तो पैसा बनेगा, जी हाँ। मार्केट साइडवेज गई तो पैसा बनेगा, जी हाँ। मार्केट डाउन गई तो पैसा बनेगा, नहीं। तो यहाँ पर तैंतीस परसेंट प्लस तैंतीस परसेंट, तो आपके विन होने की प्रोबेबिलिटी 66% है। यानी कहने का मतलब ये है कि अगर आप मार्केट के अंदर 100 ट्रेड्स ले रहे हो, 100 ट्रेड्स ले रहे हो, तो आपके विन होने की जो प्रोबेबिलिटी है वो 66% ट्रेड्स की है। यानी चांसेस है कि आप 66 ट्रेड्स के अंदर पैसा कमाओगे और सिर्फ आपको नुकसान हो सकता है 33% ट्रेड्स के अंदर। तो इसीलिए दोस्तों मैं हमेशा कहता हूं कि ऑप्शंस बाइंग की जगह आपको option selling पे ध्यान देना चाहिए, और हम इस पे ध्यान इसलिए नहीं देते क्योंकि हमें ये बोला जाता है option selling के अंदर अनलिमिटेड रिस्क होता है, उसको कैसे मैनेज करेंगे, मार्केट गैप डाउन हो गया, गैप अप हो गया, हमारे ट्रेड के अगेंस्ट चला गया, तब हमें क्या करना है। तो जब हम स्प्रेड बना देंगे, स्ट्रेटेजी बता रहा हूँ ना, स्प्रेड की बना देंगे, मार्केट कहीं भी चले जाए, आपका मैक्सिमम लॉस भी कैप्ड है, आपका मैक्सिमम प्रॉफिट भी कैप्ड है, ना तो उससे ज़्यादा प्रॉफिट होगा ना उससे ज़्यादा नुकसान होगा। तो आपको ये टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि मार्केट गैप अप खुलेगा गैप डाउन खुलेगा, तो वो टेंशन आपकी ख़त्म हो जाएगी। तो आप ये कर सकते हैं। अब यहाँ पर सिर्फ ये प्रॉब्लम आ रही है, हमें ये तो पता लग गया कि option selling के अंदर पैसा बनाने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है, लेकिन अब हमें ये देखना है कि हमारे पास पैसा तो होना चाहिए ना, तभी तो प्ले करेंगे। आप मान लेते हैं ये ढाई हज़ार वाला जो हमने कॉल बाय करने की हम सोच रहे थे कि कॉल बाय हो जाएगा ढाई हज़ार में, तो इसके लिए तो सिर्फ हमें ढाई हज़ार ही चाहिए होते हैं ना, सिर्फ इतना ही कैपिटल रिक्वायर्ड है, और इतना कैपिटल तो हम अरेंज कर लेते हैं, इसकी क्या परेशानी है, चला भी गया तो चला गया। लेकिन फ़ायदा क्या दोस्तों अगर हम नुकसान कर रहे हैं मार्केट में? पहली बात, आपको मार्केट से पैसे कमाना है। अगर आप मार्केट से ऑप्शंस बाइंग करके पैसा कमा रहे हो और कंसिस्टेंट कमा रहे हो, तो ये वीडियो वगैरह देखने की आपको जरूरत नहीं है। जो आपकी स्ट्रेटेजी है, आप कमा रहे हो, आप कमाते रहो, आपको कुछ देखने की जरूरत ही नहीं है। लेकिन जो नहीं कमा पा रहा उनके लिए दोस्तों इंपॉर्टेंट है। तो ढाई हज़ार रुपये आपने आपके पास है, आप ले लोगे, आपका ट्रेड काम चल जाएगा। लेकिन यही अगर मुझे पुट शॉर्ट करना पड़ जाए तो क्या होगा? अगर मुझे पुट को शॉर्ट करना पड़ जाए या कॉल को शॉर्ट करना पड़ जाए स्ट्रेटजी के लिए, मुझे मार्जिन चाहिए होता है सेवेंटी के से वन लाख के आसपास एक लॉट के ऊपर। अब ये प्रॉब्लम हमारे पास आती है, तो इसको दोस्तों रिड्यूस कर देंगे। इसको करने के लिए आपके पास सिर्फ बीस हज़ार रुपये अगर होंगे, बीस पच्चीस हज़ार होंगे, तो ट्रेड एग्जीक्यूट हो जाएगा। दूसरा यहाँ पर ये समझना ज़रूरी है कि 20 नवंबर के बाद ये ढाई गुना कम से कम लॉट साइज हो जाएगा। तो जिनको यहाँ ढाई हज़ार लग रहा था तो उनको शायद छः हज़ार से लेकर सात हज़ार पे लगेगा, क्योंकि लॉट्स बढ़ गए होंगे। अभी साढ़े छः लाख का लॉट है निफ्टी का, तो वो पंद्रह लाख होगा, तो वो ढाई गुना तो मिनिमम हो जाएगा। उसके बाद आप, आप यहाँ पर देखिए, जहाँ आपको सत्तर हज़ार से लेकर एक लाख रुपए लग रहा है, तो आपको लगभग दो लाख रुपए के आसपास, दो लाख से ढाई लाख के आसपास ये प्रीमियम लगेगा। और जो स्ट्रैटेजी मैं बता रहा हूँ, जो बीस हज़ार रुपये में एग्जीक्यूट हो रही है आज के टाइम पे, तो वो हो सकता है पचास साठ हज़ार के आसपास एग्जीक्यूट होगी। तो हम इतना तो रिड्यूस कर सकते हैं, ये पचास साठ हज़ार तक तो आ सकते हैं आने वाले टाइम के हिसाब से, और अभी के हिसाब से तो इतने में आ सकते हैं, लेकिन इतनी कैपिटल के में रिक्वायरमेंट नहीं है जो यहाँ पर आपको दिख रही है, तो वो काम दोस्तों आपका चल जाएगा। तो अब एक बार स्ट्रैटेजी समझा देता हूँ, स्ट्रैटेजी क्या है और किस तरीके से मार्केट के अंदर काम करती है। ऑप्शन चैन के ऊपर चलते हैं और समझते हैं। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का trading chanakya के यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम है anmol mittal. तो सबसे पहले दोस्तों मैंने यहाँ पर चार्ट लगाया हुआ है निफ्टी फिफ्टी का। तो यहाँ पर सबसे पहले आप जो भी ट्रेड लेना चाहते हैं, आप सबसे पहले उसकी एनालिसिस करिए कि आपको क्या लग रहा है। आप जैसे कि देखिए, जब मैं आपको स्प्रेड बना करके दिखाऊंगा तो आप इसको वीकली एक्सपायरी पे भी बना सकते हैं, मंथली एक्सपायरी पे भी बना सकते हैं, और निफ्टी के अंदर तो ईयरली एक्सपायरी पे, पे भी बना सकते हैं। सिर्फ निफ्टी इंडेक्स ऐसा है जिसके एक साल वाले भी लॉन्ग डेटेड ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं। तो आपको ये समझने की ज़रूरत है कि मार्केट यहाँ पर क्या रिएक्ट कर सकता है। सबसे पहले आपको अपनी एनालिसिस करनी है कि मार्केट ऊपर जाएगा, नीचे जाएगा, क्या करेगा। और मैं आपको कुछ सेटअप्स भी बताऊंगा इस वीडियो के अंदर, नॉट टू वरी। मैं आपको टेक्निकल सेटअप भी बताऊंगा कि कैसे आप जज कर सकते हो कि मार्केट बुलिश जोन में चल रहा है या बेरिश जोन में चल रहा है शॉर्टर शॉर्टर टाइम पीरियड के अंदर, तो वो भी मैं दोस्तों आपको बताऊंगा। तो मान लेते हैं कि आप एक हफ्ते में एक स्प्रेड बनाते हो और वो स्प्रेड होगा क्रेडिट स्प्रेड। क्रेडिट स्प्रेड क्या होता है? वही कि हमें प्रीमियम खाना है, है ना। अभी हमने बात करी थी ना कि प्रीमियम खाना है, मार्केट अगर वहीं की वहीं रुकी रहे तो भी हमें पैसा मिले, तो वो वाला स्प्रेड कि मार्केट रुकी रहेगी तो भी पैसा मिलेगा। तो फिलहाल मार्केट यहाँ पर चल रहा है पच्चीस हज़ार का, तो हम सिर्फ एज्यूम कर लेते हैं कि मार्केट यहाँ से ऊपर जा सकता है, ठीक है। तो हमें एक स्प्रेड बनाना है कि मार्केट यहाँ से ऊपर जाए तो पैसा बने, मार्केट पच्चीस हज़ार पर रहे तो भी पैसा मिले, मार्केट थोड़ा बहुत नीचे चले जाए तो भी पैसा मिले, बस मार्केट ज़्यादा नीचे जाएगा तब आपको नुकसान होगा मार्केट के अंदर। जितना आपका प्रीमियम है जो आपको मिलना है उससे ज़्यादा नीचे जाएगा तो आपको नुकसान होगा। तो ये दो तीन सिनेरियो में आपका पैसा बनेगा, सिर्फ एक सिनेरियो में आपका पैसा नहीं बनेगा। तो अब उसको दोस्तों एक बार मैनेज करते हैं और देखते हैं कि कैसे ये बनेगा। प्लस मैं सिमुलेटर के ऊपर आपको ना दिखाने वाला हूँ कि कैसे चलता है स्प्रेड, कैसे प्रॉफिट्स आते हैं, वो भी आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ पर हम चलते हैं सेंसिबल के अंदर, सेंसिबल खोल लेते हैं, ये मैंने खोल लिया है। स्ट्रैटेजी बिल्डर, ये देखिए स्ट्रैटेजी बिल्डर पर आ गए। तो निफ्टी की वीकली एक्सपायरी रहेगी, वो तो कंटिन्यू हो रही है, बैंक निफ्टी की नहीं रहेगी। तो निफ्टी की वीकली एक्सपायरी के ऊपर एक बार चेकआउट करते हैं। तो जैसे कि देखिए एक एक्सपायरी दो दिन बाद है, तो दो दिन बाद वाली छोड़ देते हैं, नौ दिन वाली जो एक्सपायरी है यानी चौबीस अक्टूबर वाली एक्सपायरी इसको पकड़ लेते हैं। तो ये वाली हमने एक्सपायरी पकड़ ली। तो अभी हमने एक एनालिसिस करी थी कि हमें ऐसा लग रहा है कि पच्चीस हज़ार के आसपास निफ्टी के अंदर निफ्टी के अंदर सपोर्ट है और यहाँ से मार्केट या तो रुका रहेगा या यहाँ से ऊपर जाएगा। हमने एक एनालिसिस करी। तो पच्चीस हज़ार के ऊपर अगर मार्केट जाने की प्रोबेबिलिटी है तो आप मार्केट में क्या शॉर्ट करोगे? तो यहाँ पर दोस्तों अगर आपको लगता है ना कि मार्केट ऊपर जाएगी तो आपको पुट शॉर्ट करना पड़ता है। पुट शॉर्ट करोगे तो आपको ये प्रीमियम मिल जाएगा एक सौ छत्तीस रुपये का। तो एक काम करते हैं, पुट को शॉर्ट करते हैं, देखते क्या बनता है। तो ये देखिए मैंने शॉर्ट करा पुट को, यहाँ पर उल्टा हो जाता है। अभी देखिए अभी मार्केट पच्चीस हज़ार पच्चीस हज़ार है जो आपको दिख रही है, मार्केट पच्चीस हज़ार दो सौ गई, चार सौ गई। तो ये देखिए ग्रीन वाला जो एरिया है सारा प्रॉफिट में है। और यहाँ पर आपको मैक्स प्रॉफिट कितना आ रहा है, ये देखिए तीन हज़ार चार सौ रुपये आपका प्रॉफिट आएगा, मैक्सिमम इतना ही प्रॉफिट है। यानी मार्केट पच्चीस हज़ार पे रुकी रहती है। यहाँ देखिए ये देखिए, ये पच्चीस हज़ार का लेवल है यहाँ पर। मार्केट यहीं की यहीं रुकी रही एक्सपायरी तक, जो नौ दिन बाद एक्सपायरी हो रही है, तो आपको पूरे तीन हज़ार चार सौ मिल जाएंगे। मार्केट ऊपर चली गई तो भी आपको मिल जाएंगे, प्रॉब्लम नहीं है। मार्केट थोड़ी बहुत नीचे चली गई, थोड़ी बहुत कितना, एक सौ छत्तीस रुपया तक, अगर एक सौ छत्तीस तक मार्केट नीचे चली गई तो आपको कोई नुकसान नहीं होगा, एक्सपायरी की बात कर रहे हैं। लेकिन उससे मार्केट जितना नीचे जाएगी, एक सौ छत्तीस से जितना मार्केट नीचे जाएगी उतना आपको मार्केट के अंदर नुकसान होगा। अब ये दोस्तों होती है option selling. तो हम क्या चाहते हैं कि मार्केट यहाँ पर रुकी रहे तो भी पैसा मिले, मार्केट ऊपर जाए तो भी पैसा मिले, थोड़ी बहुत नीचे जाए तो भी पैसा मिले, लेकिन ये अनलिमिटेड जो नुकसान है ना, इससे बचना है। ये मार्केट का भरोसा थोड़ी ना, पाँच परसेंट नीचे चलेगी, दस परसेंट नीचे चलेगी, हम तो बर्बाद हो जाएंगे, है ना। तो उसका, उसके लिए हम क्या करते हैं कि स्प्रेड बना लेते हैं, यानी एक हमने पुट को शॉर्ट कर दिया प्रीमियम कमाने के लिए एक सौ छत्तीस रुपये। फिर हम क्या करते हैं, थोड़ी सी नीचे वाली कोई कॉन्ट्रैक्ट को हम बाय कर लेते हैं, यानी एक पुट को बाय कर लेते हैं। बाय करने से क्या होगा, नीचे की तरफ हैज हो जाएंगे आप। तो यहाँ पर क्या कर रहे हैं हम, मान लेते हैं कि हम सौ पॉइंट वाली ही बाय कर लेते हैं, ज़्यादा दूर की नहीं, सिर्फ हंड्रेड पॉइंट्स वाली, या आप उससे और नीचे वाली भी बाय कर सकते हैं। मान लेते हैं चौबीस हज़ार आठ सौ वाली आपने बाय कर ली। अब क्या हुआ, एक सौ छत्तीस प्रीमियम आपको मिला, सेवेंटी सिक्स प्रीमियम आपको देना पड़ेगा क्योंकि आपने बाय करा है। तो अब इसको इसमें से घटा दोगे तो लगभग आपको सत्तर रुपए के आसपास का प्रीमियम मार्केट के अंदर मिल जाएगा। सत्तर नहीं तो साठ रुपए, सिक्सटी रुपीज का प्रीमियम आपको मिलेगा, क्योंकि यहां पर आपने सेवेंटी सिक्स का प्रीमियम आपने दे दिया। अब क्या होगा यहां पर देखिए, मैक्स प्रॉफिट अब आपका हो गया आधा, पंद्रह सौ रुपये रह गया, यानी अब आपको यहां से मिलेंगे पंद्रह सौ रुपये मैक्सिमम। और यहां पर देखिए जो फंड नीडेड है वो आ गया अट्ठारह हजार नौ सौ के आसपास। और अगर हम इसको बाय नहीं, नहीं करते तो यहाँ देखिए सिक्सटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का फंड नीडेड आ रहा था। तो हमने अपने फंड को तीन गुना ज़्यादा रिड्यूस कर लिया। तो यहाँ पर देखिए जैसे ही हमने इसको बाय करा तो अगर हमारे पास उन्नीस बीस हज़ार रुपये है, बीस हज़ार रुपये में ये स्ट्रेटेजी एग्जीक्यूट हो जाएगी। बस करना क्या है, पहले बाय करना है सेवेंटी सिक्स वाला, देन आप सेल करोगे तो मार्जिन बेनिफिट आपको मिल जाएगा। सिर्फ बीस हज़ार रुपये में ये स्ट्रेटेजी एग्जीक्यूट हो जाएगी। सिंपल है, कोई कंफ्यूजन? तो इतना दोस्तों मार्केट के अंदर आपको पता लग गया कि ऐसे चीज़ें मैनेज हो जाएगी, इतनी कम कैपिटल में हमारा काम हो जाएगा। अब उन्नीस बीस हज़ार रुपये के हिसाब से अगर आप देखें कि आपको ये पंद्रह सौ रुपये का जो प्रॉफिट है जो आपको यहाँ पर दिख रहा है, तो लगभग हम ये मान लेते हैं कि मार्केट के अंदर देखिए मार्जिन नीडेड और भी कम है। यहाँ पर देखिए फंड नीडेड आपको इतना चाहिए, लेकिन एग्जैक्ट मार्जिन तो आपका साढ़े पंद्रह हज़ार ही ग्रैब होगा, मतलब लॉक्ड हो जाएगा, वो भी नहीं। तो उसके हिसाब से देखिए सिर्फ दस परसेंट का प्रॉफिट आपको नौ दिन के ऊपर आ जाएगा अगर मार्केट आपके हिसाब से बिहेव करे। लेकिन ज़रूरी नहीं है ना कि मार्केट बिहेव करेगी, मार्केट नीचे भी जा सकती है। तो मैं हमेशा कहता हूँ कि आपने एक एनालिसिस कर ली तो आप अपने एक स्टॉप लॉस भी डिसाइड कर लो कि मार्केट अगर इस तरीके से रिएक्ट करती है तो मैं मार्केट से बाहर निकल जाऊँ। जैसे कि मैं कई बार कहता हूँ कि आपको पता है कि आपका मैक्स प्रॉफिट एक स्प्रेड के अंदर पंद्रह सौ रुपये आ सकता है, तो आप मार्केट के अंदर अगर इससे आधा नुकसान आपको आ रहा हो, जैसे कि मान लेते हैं साढ़े सात सौ रुपये आठ सौ रुपये का आपको नुकसान आ रहा है मार्केट में, तो आप अपना स्प्रेड बंद कर दो और आप उससे बाहर हो जाओ। यानी आपको साढ़े तीन हज़ार रुपये का नुकसान लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको आपके प्रॉफिट का फिफ्टी परसेंट जा रहा है तो एग्जिट कर लो, सेवेंटी परसेंट पे कर लो, सेवेंटी परसेंट जा रहा है, एट्टी परसेंट अगर जा रहा है तो एग्जिट कर लो, या पंद्रह सौ आपके पास कमाने के लिए है तो पंद्रह सौ रुपये का नुकसान डिसाइड कर लो कि पंद्रह सौ नुकसान हो गया तो हम एग्जिट कर देंगे, स्प्रेड बंद कर देंगे। स्प्रेड कभी भी बंद कर सकते हो आप, तो आप अपनी स्ट्रेटेजी एग्जिट कर सकते हो। लेकिन साढ़े तीन हज़ार तक आप नहीं रख सकते, क्योंकि इसका रीज़न ये है क्योंकि मार्केट के अंदर बेशक आपकी सिक्सटी सिक्स परसेंट चांस है पैसा बनाने का, लेकिन सिक्सटी सिक्स बार आपने पंद्रह सौ रुपये कमाए, ठीक है, और तैंतीस बार आपने साढ़े तीन हज़ार खोए, तो आप मार्केट से पैसा नहीं बना पाओगे, राइट। तो दैट्स वाई रीज़न आपको थोड़ा सा अपने स्प्रेड के अंदर भी स्टॉप लॉस लेना पड़ेगा। ये बहुत सिंपल सा डायरेक्शनल बेस्ड स्प्रेड है जिसको आप बना सकते हो। अब बुलिश डायरेक्शन में थोड़ा सा रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशो कम होता है, लेकिन अगर मैं बेरिश स्ट्रेटेजी बनाऊंगा तो इसमें रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशो ज़्यादा होगा, क्योंकि कॉल साइड प्रीमियम ज़्यादा होता है। अब एक काम करते हैं, हम ये मान लेते हैं कि मार्केट यहाँ से गिर सकता है, मार्केट यहाँ से डाउन हो सकता है। तो यहाँ पर देखिए वापस आते हैं चार्ट के ऊपर। अब बहुत सारे बहुत तरीके के लोग हैं, बहुत तरीके के एनालिसिस करते हैं। अब यहाँ पर मान लो उन्होंने किसी ने एनालिसिस कर लीजिए मार्केट अभी नीचे जाएगा, ठीक है, मान लेते हैं मार्केट यहाँ से नीचे जाएगा, तो हम क्या करेंगे, दूसरे वाला स्प्रेड बनाते हैं। अब क्या करेंगे, हम कॉल को शॉर्ट करेंगे। अभी देखिए हमने पच्चीस हज़ार की पुट शॉर्ट करी थी, एक सौ छत्तीस प्रीमियम था। कॉल को शॉर्ट करेंगे, टू टू नाइन प्रीमियम है, तो इसमें प्रीमियम ज़्यादा है, तो प्रीमियम ज़्यादा है तो risk and reward ratio spread में ज़्यादा मिलेगा। तो यहाँ पर देखिए हम क्या कर रहे हैं, कॉल को शॉर्ट कर रहे हैं। जब हम कॉल को शॉर्ट कर रहे हैं, मार्केट नीचे जाएगी तो हमें पैसा मिलेगा। अब यहाँ पर देखिए जहाँ साढ़े तीन हज़ार मिल रहा था ना, देखिए पाँच हज़ार सात सौ मिल रहा है। प्रीमियम फंड रिलीट देखिए लगभग सत्तर हज़ार आ रहा है, ठीक है। तो हमें यह डर है कि अगर मार्केट ऊपर चली गई, ऊपर की तरफ चली गई तो अनलिमिटेड नुकसान हो जाएगा। तो इसको हैच करने के लिए हम क्या कर रहे हैं, तो थोड़ा सा दूर का जाके यानी पच्चीस हज़ार दो सौ वाली जो हमारा कॉन्ट्रैक्ट है इसको हम क्या करेंगे, बाय कर लेंगे।
ठीक है। अब हमारा दोस्तों एक स्प्रेड बन गया डाउन साइड। अब इसके अंदर देखिए मैक्स प्रॉफिट 2600 है, मैक्स लॉस 2300 आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो इसमें रिस्क एंड रिवॉर्ड रिवॉर्ड रेशो ज़्यादा अच्छे से मेंटेन हो रहा है। लेकिन यहाँ भी आपको क्या करना है, अपने मैक्स प्रॉफिट के ऊपर ध्यान देना है, यानी 2600 आपको पाने के लिए है, ठीक है। तो अगर मार्केट के अंदर आपका इससे आधा नुकसान हो जाता है 1300 1500 के आसपास, तो अपना स्प्रेड बंद कर दो आप, फिर नए एनालिसिस के ऊपर जाएंगे। और अगर आपको ये आ रहा है तो 80% के आसपास अगर प्रीमियम आपको मिल जाए, यानी 2000 के आसपास प्रीमियम अगर आपको मिल जाता है, जब भी मिल जाए, अगले दिन ही अगर प्रीमियम मिल जाए तो अपना ट्रेड काटो और एग्जिट कर लो। तो ये सिंपल सी स्ट्रेटजी से आप मार्केट से पैसा बना सकते हो option selling से, क्योंकि इसके अंदर अगर मार्केट जहां आपने ट्रेड लिया है वहीं की वहीं रुके ही भी रुकी भी रहती है तब भी आपका पैसा बनता है। मार्केट अगर वहीं की वहीं रहेगी, देखिए पे ऑफ टेबल देखिए, मार्केट अगर ये पच्चीस हज़ार पचास पर जो मार्केट अगर यहीं की यहीं रुकी रहती है तो बारह सौ आपको मिल जाएंगे, पच्चीस हज़ार पर छब्बीस सौ, उससे नीचे जितना जाएगी मार्केट मिल जाएगा, और उससे ऊपर अगर मार्केट जाती है तो आपका मैक्स लॉस आपको दिख ही रहा है कि कितना आपका मैक्स लॉस है, राइट। तो इस तरीके से दोस्तों मार्केट के अंदर हम स्प्रेड बना लेते हैं। अब बात आती है मार्केट के अंदर हम कैसे एनालाइज करें, कैसे टेक्निकल एनालिसिस हम देख सकते हैं। देखिए वेरियस तरीके हैं मार्केट के अंदर करने के लिए, लेकिन मैं कुछ अपने आ, तरीके बता रहा हूँ। सबसे पहले टेक्निकल एनालिसिस बेस पे बात कर लेते हैं कि क्या तरीका है। आ, जो अमूमन मैं यूज़ कर लेता हूँ वो है दोस्तों, एक इंडिकेटर मैं लगाता हूँ। जैसे कि देखिए यहाँ पर आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा R S I, relative strength index, ठीक है। तो आप एक आर एस आई खोल लीजिए, फिर उसकी आप सेटिंग्स में जाइए। ये देखिए आर एस आई लग गया, तो मैं क्या करता हूँ उसकी सेटिंग में जाता हूँ और यहाँ पर आ, हम एक हफ्ते का व्यू ले रहे हैं, बहुत लंबा व्यू हमें नहीं चाहिए, दैट्स वाई रीज़न मैंने यहाँ पर वन डे का टाइम फ्रेम लिया है, ठीक है। तो वन डे के टाइम फ्रेम पे हमें सारे एनालिसिस कर रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए इनपुट्स में आप जाइए तो यहाँ पर देखिए फोर्टीन पीरियड का आर एस आई आपने लिया। इसमें एक ऑप्शन और है मूविंग एवरेज लेने का, वो मूविंग एवरेज लगती है आर एस आई की लाइन के ऊपर, तो फोर्टीन पीरियड का ही हमने मूविंग एवरेज लिया। और यहाँ पर देखिए मूविंग एवरेज को हमने यहाँ पर टिक मार्क कर लिया, क्योंकि यहाँ से मैं क्लिक करूंगा तो हट जाएगी, यहाँ पर लगाऊंगा तो लाइन लग जाएगी, उसको मैंने ओके कर लिया। तो यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है मार्केट में, जब भी आरएसआई की लाइन, देखिए वॉलेट वाली जो लाइन है वो आरएसआई की लाइन है, और ये जो ब्लू वाली लाइन आप देख रहे हैं ये मार्केट के अंदर मूविंग एवरेज की लाइन है। तो जब भी आरएसआई की लाइन मूविंग एवरेज की लाइन को क्रॉस करके नीचे आती है तो यहाँ पर हमें एक ट्रिगर मिलता है, बेरिश ट्रिगर मिलता है टेक्निकल बेस पे कि मार्केट यहाँ से डाउन जा सकती है, करेक्शन कर सकती है। मैं डाउन ट्रेंड की बात नहीं कर रहा, बेरिश हो सकती है, करेक्शन भी हो सकता है ये, ठीक है ना। ये मत बोलना कि भाई डाउन ट्रेंड ही स्टेब्लिश हो गया, इतने छोटे छोटे सिग्नल में ट्रेंड रिवर्स नहीं होते हैं। और उसके बाद अगर हम ये कहते हैं कि अगर आरएसआई की लाइन मूविंग एवरेज की लाइन के ऊपर ब्रेक कर रही है तो हम इसको कहते हैं कि मार्केट यहाँ पर बुलिश जोन में आ गया। तो यहाँ पर हम ये चीज़ें कंसिडर करते हैं। तो जब आप स्प्रेड बना रहे हैं और अगर आपको टेक्निकल का थोड़ा सा सपोर्ट चाहिए तो आप ये सेटअप यूज़ करके टेक्निकल सपोर्ट ले सकते हो। लेकिन हमेशा ध्यान रखना, टेक्निकल सिर्फ मार्केट को फॉलो कर रहे हैं, तो बेरिश सिग्नल मिल रहा है इसका मतलब ये नहीं कि मार्केट गिरेगी ही गिरेगी। स्टॉप लॉस हम मार्केट में क्यों लगाते हैं? इसलिए ही तो लगाते हैं क्योंकि टेक्निकल्स के जो सिग्नल्स है वो ज़रूरी सस्टेन करेंगे, यानी मार्केट उसके अगेंस्ट भी जा सकती है। तो ये चीज़ दोस्तों आपको सोच के चलनी है। तो मार्केट अगेंस्ट गई तो आपको क्या करना है, जैसे मेरे बोला स्प्रेड जितना आपका मैक्स प्रॉफिट है उसका आधा नुकसान आ जाए, सिक्सटी परसेंट आ जाए तो अपना निकाल लीजिए, लेकिन जितना आपका प्रॉफिट है उससे ज़्यादा नुकसान मत लेना स्प्रेड में। रेयर आपको मिल जाए, कोई इवेंट ऐसा हो जिसमें मार्केट अननेसेसरी नीचे चली गई, वो अलग बात है, वो रेयर है, लेकिन अमूमन ऐसा नहीं करना आपको। तो इस तरीके से बेरिश और इस तरीके से बुलिश। अब इसका बेनिफिट क्या होता है, इसका ज़रा हम बेनिफिट देखते हैं। अब देखिए यहाँ पर सिग्नल्स मिले थे, देखिए यहाँ पर 12 तारीख को, 12 सितंबर को इसने कहा था कि जी मैं बुलिश हो रहा हूँ, 12 सितंबर, ठीक है। ये वाले कैंडल पे इसने कहा था मैं बुलिश हूँ, और कहाँ तक ये बुलिश रहा देखिए, यहाँ से लेकर यहाँ तक इसमें लगातार ऊपर आपको बुलिश कैंडल्स दिख रही है। देन इसने सिग्नल दिया जी मैं यहाँ से बेरिश हो रहा हूँ, फिर देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक मार्केट नीचे गिरा। तो इस जोन में अगर आप कोई बुलिश स्प्रेड बनाते तो डेफिनेटली आपको प्रॉफिट होता, और इस जोन में अगर बेरिश स्प्रेड बनाते तो आपको डेफिनेटली प्रॉफिट होता। तो जब आप स्प्रेड बनाओ तो ये एनालिसिस एक बार देख लो, गलत कभी भी हो सकती है, कोई हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी नहीं आती है, लेकिन फिर भी आपको एक टेक्निकल सपोर्ट मिल जाता है। और यहाँ पर देखिए कि यहाँ पर मिला था बुलिश ट्रिगर, देखिए यहाँ और यहाँ से लेकर यहाँ तक देखिए मार्केट बुलिश जोन में था, राइट, क्लियर है। बस यही दोस्तों करके हम टेक्निकल सपोर्ट मार्केट में ले सकते हैं। बाकी मेरी एक ऊट पटांग स्ट्रेटेजी और है जिसको मैं लगभग तीन साल पहले ट्रेड करता था, तो वो मैं शेयर करूंगा। मैं ये नहीं कह रहा कि आप रिकमेंड नहीं करूंगा मैं आपको कि आप करो, मैं सिर्फ शेयर कर रहा हूं आपके साथ कि ऐसा कुछ भी मैंने मार्केट के अंदर करा था, ठीक है। चलिए बात करते हैं। तो आप एक काम करते हैं कि स्प्रेड बनाते हैं, ठीक है, और लाइव सिमुलेटर के ऊपर देखते हैं कि किस तरीके से आ, वो स्प्रेड के अंदर प्रॉफिट आते हैं, लॉस आते हैं। तो एक एनालिसिस करते हैं, देखिए 12 तारीख से लेकर लगभग सितंबर एंड तक मार्केट बुलिश था, तो 12 तारीख से लेकर इसके बीच में एक हफ्ते वालों को स्प्रेड देखते हैं और वो देखते हैं कि कहाँ दिख रहा है। देखिए सिमुलेटर खोल दिया कि स्टॉक मॉक वेबसाइट है, इसके अंदर थोड़ी सी बैक टेस्टिंग हो जाती है। ये कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है, मैं आपको ये नहीं कह रहा कि स्टॉक मॉक पे जाओ या कुछ करो। तो देखिए सितंबर है 2024 है और ये 12 तारीख यहाँ पर है। तो एक काम करते हैं, 12 तारीख को हमें बुलिश सिग्नल मिला था तो 13 तारीख को बनाते हैं। 13 तारीख को मॉर्निंग में एक स्प्रेड बनाते हैं, यानी सुबह हमें पता लग गया था मार्केट बुलिश जोन में है, तो 13 तारीख को अगले दिन, ठीक है ना।
तो बुलिश बनाने के लिए हमें क्या यूज करना पड़ता है? सबसे पहले पुट को शॉर्ट करना पड़ता है। पहले पुट को शॉर्ट करते हो, देखते हैं कि क्या बना। तो मार्केट कितने पर चल रहा है, देखिए स्पॉट प्राइस यहाँ आ रहा है पच्चीस हजार तीन सौ चालीस। तो स्लाइटली इन द मनी का contract, slightly out of the money sorry, तो राउंड फिगर में पच्चीस हजार तीन सौ वाला हम शॉर्ट करते हैं। तो ये देखिए पच्चीस हजार तीन सौ वाला एक सौ सत्ताईस रुपये का प्रीमियम चल रहा है। तो इस भाई साहब को करते हैं शॉर्ट। तो यहाँ पर देखिए तीन हजार मैक्स प्रॉफिट यहाँ आ रहा है और अनलिमिटेड नुकसान है अगर मार्केट नीचे चला गया तो। तो इसको प्रोटेक्ट करने के लिए क्या करेंगे हम, पच्चीस हजार सौ वाली एक पुट को बाय कर लेंगे, ये प्रोटेक्शन हो गई। अब देखिए मैक्स लॉस तीन हजार चार सौ, मैक्स प्रॉफिट पंद्रह सौ। अब हम एक काम करते हैं, पंद्रह पंद्रह मिनट इसको बढ़ाते हैं। ये बिल्कुल जैसा ऑप्शन है ना, बिल्कुल वैसे ही आपको दिखाएगा जैसे चला होगा तेरह तारीख को, ठीक है। तो ये दोस्तों कॉन्ट्रैक्ट है उन्नीस सितंबर वाला, ठीक है। तो पंद्रह मिनट बाद देखते हैं होता क्या है। तो ये देखिए पंद्रह मिनट हमने बढ़ाया, तो ये देखिए आपको ढाई सौ रुपये का यहाँ पर नुकसान हुआ, मार्केट नीचे गई, लेकिन आपका मैक्सिमम लॉस कैप्ड है, not to worry about it. तो यहाँ पर हमने डिसाइड क्या करा है कि हज़ार रुपये के आसपास का लॉस होगा तो हम निकाल देंगे, पंद्रह सौ के आसपास नहीं मतलब, या बारह तेरह सौ के आसपास प्रॉफिट आएगा तो भी निकाल देंगे, एट्टी परसेंट प्रॉफिट आएगा निकाल देंगे, आठ सौ हज़ार रुपये के आसपास का नुकसान आएगा तब भी निकाल देंगे। तो फिर पंद्रह मिनट बढ़ाते हैं। अब देखिए क्या हुआ, पैंतालीस रुपये का, अब देखिए अभी भी ढाई सौ रुपये का नुकसान आ रहा है, फिर इसको बढ़ा रहे हैं हम। अभी देखिए क्या हुआ, ग्यारह बजे हमें एक सौ तीस रुपये आ गए, ठीक है। फिर बढ़ाया हमने, दो सौ रुपये का प्रॉफिट आ गया, ठीक है। और बढ़ाते हैं, अभी कोई खास मोमेंटम है नहीं, मार्केट वहीं की वहीं रुका हुआ है ऑलमोस्ट। और बढ़ाते हैं, देखिए मार्केट क्लोजिंग पर हम आ गए हैं और मार्केट लगभग वहीं का वहीं है। तो हमें ओवरनाइट डर नहीं है कि मार्केट एकदम ओवरनाइट पाँच परसेंट नीचे चला गया किसी रीज़न से तो हमारा बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा, तो वो डर दोस्तों हमें नहीं है। तो वो डर अगर हमें नहीं है तो हम इसको वापस बढ़ा सकते हैं। तो ये देखिए वापस हमने इंक्रीज़ करा तो देखिए अब हमें चार सौ रुपये आ गया, मार्केट ऊपर चला गया। और इसको बढ़ाते हैं। अब देखिए तीस तीस मिनट में बढ़ाता हूँ मार्केट में। अब देखिए साढ़े छः सौ प्रॉफिट आ रहा है, चार सौ आ रहा है, और बढ़ाते हैं, ये देखिए प्रॉफिट देखिए आ रहे हैं। और हमने डिसाइड करा था कि बारह सौ तेरह सौ के आसपास आ जाएगा तो हम बुक कर लेंगे। अब देखिए सत्रह तारीख तक हम आगे हैं, और अभी सात सौ हज़ार रुपये के आसपास का प्रॉफिट आ रहा है। फिर वापस दो सौ रुपये प्रॉफिट रह गया था, देखिए अभी मैं दिखाता हूँ आपको, ये देखिए वापस दो सौ रुपये प्रॉफिट रह गया था, मार्केट वहीं की वहीं है। अब इससे क्या है, जहाँ से हमने ट्रेड शुरू करा था मार्केट वहीं की वहीं है, लेकिन तब भी हमें प्रॉफिट आ रहा है। और अगले दिन देखिए उन्नीस तारीख को सुबह दस बजे हमें चौदह सौ रुपये का प्रॉफिट आ रहा था। अब हमें पूरे दिन होल्ड करने की ज़रूरत है नहीं, हमें वैसे ही नाइन्टी परसेंट प्रॉफिट आ चुका है। अपना स्प्रेड बंद करके हम घर जा सकते हैं, पैसा लेकर के बात खत्म हो, पैसा हजम हो गया, दैट्स इट। समझ में आ गया कैसे स्प्रेड काम करता है। चलिए एक एग्जांपल और लेते हैं बेयरिश वाला। तो यहाँ पर टेक्निकल देखते हैं अपना। तो हमें ये पता है, देखिए इस जोन में अक्टूबर स्टार्टिंग में आप देखेंगे मार्केट बेयरिश जोन में चला गया था, ठीक है, अक्टूबर से पहले ही चला गया था, है ना। तो हमें बेयरिश सिग्नल मिल रहा था। तो अक्टूबर में जितने भी हमें स्प्रेड बनाने थे कौन से बनाने थे, बेयरिश वाले बनाने थे। तो जब हमें बेयरिश वाले स्प्रेड बनाने थे तो एक बार अक्टूबर वाला एग्जाम्पल लेते हैं, फिर इसको क्लियर करते हैं। तो यहाँ पर एक डेट डिसाइड करते हैं, एक सेकेंड, यहाँ होगी डेट डिसाइड, कब ट्रेड लेंगे, अक्टूबर में लेते हैं। आ, ये वाला ले लेते हैं, देखिए फ्राइडे, चार फ्राइडे को ले लेते हैं, सुबह मॉर्निंग वाला, मतलब नौ बजे एग्जीक्यूट कर देंगे हम मॉर्निंग में, क्योंकि हमारा सिग्नल है बेयरिश, बेयरिश सिग्नल हमें मिल गया है। तो बेयरिश सिग्नल मिल गया तो क्या करेंगे हम, कॉल को शॉर्ट करेंगे। तो सबसे पहले हमने देखा अभी प्राइस क्या चल रहा है, पच्चीस हज़ार एक सौ छियासठ रुपये का चल रहा है, यानी टू हंड्रेड रुपीज़ वाली एक काम करते हैं, slightly out of the money वाली हम एक शॉर्ट करते हैं। एक्सपायरी दस ही है, ये एटीएम गलत क्यों बता रहे हैं, एक सेकेंड, स्पॉट प्राइस फ्यूचर, ठीक है कोई बात नहीं। तो हमें लग रहा है मार्केट नीचे जाएगा, तो हमने क्या करा, पच्चीस हज़ार दो सौ वाली हमने यहाँ पर शॉर्ट कर दिए, ठीक है। यहाँ पर देखिए प्रीमियम मिल रहा है पाँच हज़ार दो सौ के आसपास का आपको प्रीमियम मिल रहा है, ठीक है। और हमें ये डर है मार्केट ऊपर चलेगी तो नुकसान हो जाएगा, तो उसको प्रोटेक्ट करने के लिए हमने 200 पॉइंट्स हमने एक बाय कर ली। आप देखिए यहाँ पर मैक्स प्रॉफिट 2500 आएगा, मैक्स लॉस आपको दिख रहा है यहाँ देखिए 2460। तो हमारा हमारा मेन फोकस प्रॉफिट पर है, यानी हमें हज़ार रुपये के आसपास का नुकसान होगा तो एग्जिट करेंगे, दो हज़ार रुपये के आसपास का प्रॉफिट होगा तो भी एग्जिट करेंगे। आप दो घंटे आगे बढ़ाते हैं, पाँच सौ रुपये का नुकसान आ गया, फिर दो घंटे हम आगे बढ़ाते हैं, वापस मार्केट आ गया चार सौ रुपये के प्रॉफिट में, हज़ार रुपये का प्रॉफिट आ गया अगले ही दिन, नेक्स्ट डे ही आ गया। और यहाँ दो घंटे बाद देखिए सोलह सौ, सत्रह सौ, उन्नीस सौ के आसपास प्रॉफिट आ चुका है।
और बढ़ाते हैं, देखिए। वैसे दोस्तों 1900 के आसपास का प्रॉफिट आ चुका है, आप चाहो तो उसको यहाँ पर एग्जिट कर सकते हो, आपको प्रॉफिट बन गया है। लेकिन फिर भी अगर आपको होल्ड करना है तो आपकी मर्जी है, कर लो होल्ड, लेकिन आपको एक डिसेंट प्रॉफिट आ चुका है। मार्केट उसके बाद अगर ऊपर नीचे हो रहा है तो आप अपना प्रॉफिट बुक करके बाहर हो सकते हो। अभी देखिए 10 तारीख को मॉर्निंग में ही आपको ये इक्कीस सौ रुपये का प्रॉफिट आ गया था, मैक्स प्रॉफिट पच्चीस सौ ही आना है, आपको 80 परसेंट के आसपास मिल चुका है, आप एग्जिट कर सकते हो, बात खत्म हो जाती है। समझ में आ गया कैसे आप मार्केट में लो कॉस्ट स्प्रेड बना करके डायरेक्शनल बेसिस पे ट्रेड ले सकते हो, जिसके अंदर आपका मैक्सिमम लॉस भी कैप्ड होता है। और डाउन साइड अगर मिलेगी ना कोई स्ट्रेटेजी, उसमें रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशो ज़्यादा मेंटेन होता है, क्योंकि प्रीमियम ज़्यादा होता है कॉल साइड। अब ये समझ में आ गया दोस्तों, इसमें कोई कंफ्यूजन मेरे हिसाब से नहीं होनी चाहिए। बाकी संडे वाले दिन हम शाम को बात करेंगे आठ बजे, तो कोई अगर कंफ्यूजन हो तो मुझे बताइएगा, हम आंसर करने की आपको कोशिश करेंगे। तो एक बार दोस्तों हम एक चीज़ और समझते हैं, यहाँ पर दोस्तों एक लॉजिक आपको और समझना पड़ता है। बेशक आप मार्केट में पंद्रह सौ रुपये दो हज़ार के प्रॉफिट के लिए प्ले कर रहे हो, लेकिन इसके अंदर एग्जीक्यूशन कॉस्ट जाती है। एग्जीक्यूशन कॉस्ट पता है क्या है भाई, ब्रोकर अपनी ब्रोकरेजेस लेगा, सब कुछ लेगा। तो कई बार कहता ना कि बड़ा पैसा मार्केट के अंदर ज़्यादा पैसा कमाता है, कैसे कमा पाता है ज़रा समझते हैं। मार्केट में मान लेते हैं कि आपने कोई स्प्रेड बनाया इसी तरीके का और एक ही लॉट के ऊपर बनाया, क्योंकि कैपिटल ज़्यादा नहीं है, तो जब कैपिटल ज़्यादा नहीं है तो आप एक लॉट के ऊपर आपने बना लिया। तो जब आप एक लॉट के ऊपर आप बनाते हो ना, तो आपको मिनिमम एक लॉट के ऊपर पच्चीस रुपये खरीदने का और पच्चीस रुपये बेचने का राउंड फिगर में पैसा लगता है। तो एक लॉट पर आपका पचास रुपये कॉल साइड लगा, फिर एक मतलब एक ऑप्शन का दो ऑप्शन आप ले रहे हो उसके अंदर, एक प्रोटेक्शन के लिए, कमाने के लिए, तो सौ रुपये तो आपका क्या लगता है, कॉस्टिंग ही लग जाता है हंड्रेड रुपीज़ एक स्प्रेड में। इसमें ब्रोकरेजेस एंड गवर्नमेंट के टैक्सेस चले जाते हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि ये काम मैंने करा कितने पर, एक लॉट पर। लेकिन यही काम अगर मैं दस लॉट पे करूं, टेन लॉट पे करूं, तो मेरा पैसा कितना लगेगा, आप मुझे ये बताइए। मतलब ब्रोकरेजेस, गवर्नमेंट के टैक्सेस अब कितने लगेंगे आप बताइए। यहाँ पर एक लॉट पे सौ रुपये लगा, मतलब मान लेते पुट का कॉम्बिनेशन मैंने बनाया तो पुट बेचूंगा, पुट बाय भी करूंगा दूर वाले, दोनों को खरीदना भी है, फिर एग्जीक्यूट भी करना है, फिर बेचना भी है, है ना, एग्जिट भी करना है। तो यहाँ पर देखिए हंड्रेड रुपीज़ लगा, लेकिन अगर मैं टेन लॉट पे काम करता हूँ तो आप कहेंगे जी एक हज़ार लग जाएगा। नहीं, यहाँ पर आपका मैक्सिमम दो सौ रुपये लगेगा। यानी एक लॉट पे ट्रेड करने की मेरी कॉस्टिंग सिर्फ यहाँ पर बीस रुपये पड़ी और यहाँ पर पाँच गुना ज़्यादा पड़ी।
क्योंकि ब्रोकरेजेस आपका बहुत सारे ब्रोकर के पास पर ऑर्डर फ्लैट होता है ट्वेंटी रुपीज़, कुछ ब्रोकर पंद्रह रुपये भी लेते हैं, कुछ दस भी लेते हैं, लेकिन उसमें ज़्यादातर जो डिस्काउंट ब्रोकर है वो एक ऑर्डर पर फ्लैट लेते हैं ट्वेंटी रुपीज़, चाहे आप दस पे काम करो चाहे उस पर काम करो। तो यहाँ पर मुझे ज़्यादा डेंट नहीं आएगा, मैं दस लॉट पे दो सौ रुपये दूंगा, लेकिन यहाँ पर आपको ज़्यादा डेंट आ रहा है। तो मार्केट में एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखना, कैपिटल कम है, option selling भी कर रहे हो, ओवर ट्रेड मत करना मार्केट में। हफ्ते में एक ही ट्रेड मिल रहा है, एक ही ट्रेड करो, और महीने भर में चार ही ट्रेड करो। महीने भर में चार ट्रेड लोगे तो आपका मैक्सिमम चार सौ रुपये ब्रोकरेजेस एंड गवर्नमेंट टैक्सेस में जाएगा। और आपने अपने कैपिटल से अगर हज़ार दो हज़ार पे निकाल लिया महीने में तो मोर देन इनफ है। फाइव परसेंट अगर निकाल लेते हो ना बहुत अच्छा होता है। मैं कहता हूँ दो परसेंट भी निकाल लेते हो खर्चा वर्चा निकाल के, तब भी बहुत अच्छा रिटर्न होता है। एक साल में चौबीस परसेंट हो जाता है ये। तो ये आपको ज़रूर सोच के समझना है। जब भी ट्रेड लो ना, अपने दिमाग में ये बिठा लो कि सौ रुपये तो लग गए, प्रॉफिट आए या नुकसान आए, सौ रुपये तो देने हैं अभी ये। तो इस इसलिए आप मार्केट में ओवर ट्रेड बिल्कुल मत करना। हफ्ते में डिसाइड कर लो कि हफ्ते में एक ट्रेड करना है, मोर देन इनफ है, ठीक है। ये मैं आप ही के लिए बता रहा हूँ ताकि आपको मार्केट में नुकसान ना हो, नहीं तो एक लॉट्स के ऊपर पैसा बनाना मुश्किल होता है। और इसका मैं आपको एक डेमो दिखा देता हूँ कि कैसे ये होता है। जैसे कि देखिए, ये देखिए निफ्टी की ये पुट है, ठीक है, ये वाले ले चलिए एक काम करते हैं, ये कॉल ले लेते हैं पच्चीस हज़ार वाली। मान लेते हैं मैं इसको बाय कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए एक लॉट के ऊपर चार्जेस यहाँ लिखा आ रहा है चौबीस रुपये, पच्चीस रुपये। देखिए यहाँ टोटल बीस रुपये ब्रोकरेजेस और ये टोटल मिला करके पच्चीस आ रहा है। और यहीं अगर मैं एक लॉट की जगह दस लॉट के ऊपर काम करता हूँ तो क्या होगा, ये देखिए सिर्फ सैंतीस रुपये, पच्चीस रुपये से बढ़ के सैंतीस रुपये, थर्टी सेवन, डबल भी नहीं हुआ पूरा। तो मेरी तो एक लॉट के ऊपर कॉस्टिंग बड़ी कम आई, दस लॉट वाला तो ऑलरेडी बेनिफिशियल है। और यहाँ देखिए अगर मैं सेल करता हूँ तो क्या होगा, यहाँ देखिए सेलिंग में अगर मैं दस लॉट सेल करता हूँ तो सिर्फ मुझे सिक्सटी सेवन रुपीज़ देना है, और अगर मैं बाय करता हूँ तो मुझे सिर्फ थर्टी सेवन देना है। लेकिन एक लॉट वाले को कितना देना है, एक लॉट वाले को कितना देना है, ये देखिए एक लॉट वाले को ट्वेंटी सेवन देना है। मेरे को सिर्फ डबल ही देना था दस लॉट पे भी, तो यही काम मैं बीस लॉट पे करता तो और मेरे को बेनिफिट आता। तो बात समझ रहे हैं, लॉट ज़्यादा लेने से आपकी जो एग्जीक्यूशन कॉस्ट है वो बड़ी कम हो जाती है। ब्रोकरेजेस, गवर्नमेंट के टैक्सेस, एस टी टी, वेस टी टी जितने भी है ना, सब बड़े सस्ते हो जाते हैं क्योंकि वो डिवाइड हो जाते हैं। तो आप समझ रहे हो कि बड़ा जो पैसा लगाता है ना मार्केट में, उसको ये बहुत ज़बरदस्त एज मिलता है मार्केट के अंदर। तो ये एज का बेनिफिट उठाना है। मैंने हफ्ते में आपको बोला कि चार ट्रेड स्प्रेड अगर आप ऐसे बनाते हो चार सौ रुपये ले गए, चार सौ रुपये आपके चले गए, और आपने यही अगर दस ट्रेड पे काम कर लिया होता तो हज़ार रुपये चले गए, और आपने बीस बार ट्रेड ले लिया तो दो हज़ार रुपये तो यही चले गए। तो ये भी कमाने हैं फिर वो भी कमाना है। तो ट्रेड्स कम रखो, ज़्यादा मत रखो।
चलिए एक बेढंगी स्ट्रेटेजी आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। बेढंगी का मतलब ये है कि एक टाइम पे मैं यूज़ करता था, अभी मैं यूज़ नहीं करता हूँ। जब मार्केट में नए नए आया था तो मार्केट में इस तरीके की खुराफा चलती रहती थी, उल्टी सीधी आज भी चलती रहती है, तो कुछ ना कुछ एक्सपेरिमेंट दोस्तों मार्केट में चलता रहता है। तो वो जो बेमतलब वाली स्ट्रेटेजी एक बार वो बताता हूँ, था बिल्कुल स्प्रेड ही, लेकिन उसके अंदर मैं सिर्फ एक काम करता था कि स्प्रेड बनाऊंगा सिर्फ बुलिश स्प्रेड, यानी पुट शॉर्ट करूंगा, प्रोटेक्शन लूंगा दूर वाली 200 पॉइंट की या 100 पॉइंट की, और उस पर ट्रेड करूंगा, स्प्रेड बनाऊंगा बुलिश वाला। उसमें दोस्तों मैं करता क्या था, ज़रा समझने की कोशिश करिए कि वन सेकेंड, ये देखते क्या हुआ। ये देखिए इसमें दोस्तों हम करते क्या थे, ज़रा ध्यान दीजिए। तो मान लेते हैं कि आ, यहाँ पर मुझे लग रहा है कि मार्केट ऊपर जाएगा, इस इस पॉइंट पे मुझे लग रहा है मार्केट यहाँ पर बुलिश होगा, ठीक है, कुछ भी है, मैं एनालिसिस करता ही नहीं था उस टाइम की बात बता रहा हूँ मैं, जब शुरुआत करी थी मैंने इस तरह की खुराफात की, मैंने कोई एनालिसिस नहीं करी। मार्केट बुलिश है और चाहे बेरिश है मुझे कोई मतलब नहीं है, मैं सिर्फ बुलिश ट्रेड लेता था, बुलिश स्प्रेड बनाता था। तो यहाँ पर मैंने एक स्प्रेड बना दिया कि मार्केट ऊपर जाएगी तो प्रॉफिट आएगा, तो ये स्प्रेड बना दिया, उसका एक स्टॉप लॉस मैंने डिसाइड कर लिया कि मार्केट इतना नीचे आ जाएगी तो मैं एसएल लेके बाहर हो जाऊंगा। तो मैं क्या करता था कि मान लेते अब ये लॉस में गया, भाई मैं तो बुलिश में बैठा हूँ, मार्केट नीचे गिर गई, तो जब मार्केट नीचे गिर जाती थी तो ये वाला जो स्प्रेड है इसको मैं क्लोज कर देता था और यहाँ पर एक नया स्प्रेड बना देता था। और मान लेते कि मार्केट और नीचे गिर गई, फिर मैं इसको भी क्लोज कर देता था, फिर यहाँ पर एक नया स्प्रेड बना देता था। तो ये मान लेते यहाँ पर दो बार आपको फिफ्टी फिफ्टी परसेंट के असर लगे, मान लेते ये वाला स्प्रेड ऊपर चला गया तो यहाँ पर आपको प्रॉफिट आ गया, ठीक है। और मार्केट में फिर मैंने एक बुलिश स्प्रेड बना दिया, फिर मार्केट ऊपर चला गया, फिर प्रॉफिट आ गया। यानी मार्केट चाहे नीचे जाए, मार्केट चाहे ऊपर जाए, मैं हर हफ्ते एवरी वीक एक स्प्रेड बनाता था, उसका स्टॉप लॉस डिसाइडेड रहता था और वो लग जाता था तो मैं नया स्प्रेड बनाता था नीचे की मार्केट में, यानी मैं एवरेज आउट बेसिस पर, डाउन बेसिस पे स्प्रेड बनाता था। अब स्प्रेड बनाने से होता क्या था भाई, मेरा मैक्सिमम लॉस तो कैप्ड है, मार्केट चाहे दस परसेंट नीचे चली जाए मुझे फर्क ही नहीं पड़ता। लेकिन कई बार मार्केट अननेसेसरी करेक्शन करती है, जो अमूमन होता है, मार्केट करेक्शन करती है फिर ऊपर चली जाती है। यानी मैंने देखा कि मार्केट ज़्यादा बार तो बढ़ी रही है ना, ज़्यादा ज़्यादा टाइम तो मार्केट ऊपर ही जाती है धीरे धीरे करके, तो उसी का दोस्तों फ़ायदा उठाने के लिए मैं ये काम करता था। और कई बार मार्केट के अंदर क्या होता था, मार्केट बेमतलब नीचे गिरती थी, मैं स्प्रेड बना लेता था, मार्केट वापस ऊपर। देखिए यहाँ पर मान लेते मैं कोई स्प्रेड बनाता नुकसान में जाता, या फिर वापस बनाता प्रॉफिट आ जाता, फिर दूसरा बनाता फिर प्रॉफिट आ जाता, फिर लगातार प्रॉफिट प्रॉफिट चल रहे हैं। और यहाँ देखिए यहाँ स्प्रेड बनाया नुकसान में, फिर यहाँ बनाया प्रॉफिट में, फिर अगला प्रॉफिट में। तो ऐसे दोस्तों मार्केट में प्ले होता था। अभी देखिए रिजल्ट वाला दिन है ये, अब रिजल्ट वाले दिन में क्या हुआ, मैंने यहाँ कोई स्प्रेड बनाया, नुकसान में आ गया। मैंने ऊपर वाला स्प्रेड अपना बंद करा और मुझे पता है मार्केट ऑलरेडी पाँच सात परसेंट आठ परसेंट नीचे गिर गई है, तो अगर हल्का सा भी पुल बैक मारेगी मुझे प्रॉफिट आ जाएगा। तो वह ऊपर वाला काटता था क्योंकि यहाँ तक मार्केट का आना मुश्किल है, है ना, मेरा प्रॉफिट में आना मुश्किल है। तो अगर मैं यहाँ एक नया स्प्रेड बना दूं नीचे की तरफ और मार्केट हल्का सा भी मेरे फेवर में चले जाए तो मैं प्रॉफिट में आ जाऊंगा। तो इस तरीके की दोस्तों खुराफात मैंने करी है। मैं आपको सजेस्ट नहीं कर रहा कि आप ऐसा करो, लेकिन जो मैंने करा उसके बाद मैं थोड़ा सा एक्सपीरियंस आपको दे रहा हूँ मार्केट में। तो ये था दोस्तों आज की वीडियो के अंदर बहुत ही लो कॉस्ट के अंदर option selling करने का एक तरीका, यानी क्रेडिट स्प्रेड बना करके आप मार्केट में ऐसे एग्जीक्यूट कर सकते हो। उम्मीद करता हूं कि जितनी भी मैंने मेहनत करी है आपको सही से समझ में आ गया होगा कि क्या-क्या मैंने करा और कैसे कैसे चीज़ें एग्जीक्यूट करी है। बाकी आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। कई बार हम कमेंट में जवाब नहीं दे पाते क्योंकि आप लोगों का प्यार बहुत है, इतने सारे कमेंट्स आते हैं और इतना टाइम दे ही नहीं सकते। मैंने सबको एक एक मिनट भी अगर मैं बांट दूँ तो 24 घंटे है दिन के अंदर मैं नहीं दे पाऊँगा। लेकिन हाँ, आप मेरे साथ लाइव जुड़ सकते हैं संडे वाले दिन 8 बजे, जिसके अंदर हम एक हफ्ते के अंदर जितना भी कंटेंट आपको देते हैं उससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो पूछ सकते हैं। टेक्निकल एनालिसिस से रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो, कोई कंफ्यूजन हो, आप मुझसे पूछ सकते हैं। बाकी मैं हमेशा सजेस्ट करता हूं कि अगर लो कैपिटल अगर आपके पास है तो मार्केट में या ऑप्शंस बाइंग करने की जगह या तो आप स्विंग ट्रेड करो स्टॉक्स के अंदर तो ज़्यादा बेटर है, और अगर ऑप्शंस के अंदर आ भी रहे हो तो सेलिंग के अंदर प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट ज़्यादा रहती है। लेकिन सेलिंग में सिर्फ एक समस्या है, वो है अनलिमिटेड लॉस की, तो वो हैज करके ही करना, ऐसा मत करना कि नेकेड कर दिया प्रॉफिट के चक्कर में, फिर मार्केट कभी भी ऊपर नीचे आपके ट्रेड के हुई तो आपको बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाएगा। ये चीज़ दोस्तों जरूर सोच समझ के रखना मार्केट में। बाकी दोस्तों यही था आज की वीडियो के अंदर, जल्दी मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। और अगर यहाँ तक वीडियो देख ली है, इतना समय आपने दे दिया है, तो एक फ्री गिफ्ट दे रहा हूँ आपको। फ्री गिफ्ट ये है कि अगर आप इंट्राडे ट्रेडिंग सीखना चाहते हैं तो हमने एक कोर्स लॉन्च करा है जिसके अंदर हमने option scalping, systematic option trading जो हमने बैंक निफ्टी के ऊपर बताई है, बाकी वो वीकली बेसिस पर है, तो वीकली बैंक निफ्टी की जगह निफ्टी में ट्रांसफ़र कर लेना, उसको बैक टेस्ट कर लेना। बैक टेस्ट का तरीका भी मैंने बताया है। और इक्विटी कैश के अंदर कैसे इंट्राडे ट्रेड आप कर सकते हैं वो आप सीख सकते हैं। और ये कोर्स आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा, कोई पैसा आपको नहीं देना, छोटा सा काम आपसे कराएंगे। चैनल सब्सक्राइब कर जाना और notification bell ऑन कर लेना, बस इतना ही चाहिए हमें। अगर आप ये काम कर लेते हो देन एक गूगल फॉर्म है, डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट बॉक्स में फ्री कोर्स से आ, का लिंक है वो गूगल फॉर्म का, उसको फिल कर देना और हम आपको 2 से 3 दिन के अंदर कोर्स भिजवा देंगे और आप उसको वॉच कर लीजिए फ्री ऑफ कॉस्ट, ना अभी पैसे देने ना बाद में पैसे देने। तो ये था दोस्तों आज की वीडियो के अंदर, जल्दी मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, God bless you, bye bye दोस्तों।